हे फैमिली, क्या हाल है? स्वागत है आपका Surendra Rajput Official में। ये है RSCIT की एक और इम्पोर्टेंट वीडियो जिसमें हम जानेंगे RSCIT के टॉप 17 क्वेश्चन जो कि आपके RSCIT exam के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इस वीडियो में पूरे ध्यान से देखें और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी ट्रिक जिससे आप RSCIT exam को आसानी से पास करें और कम समय में अधिक से अधिक नंबर ला सके। आप अपने RSCIT centre पर टॉप भी कर सकते हैं। ऐसी ट्रिक आपको हम बताने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना है, तो देखने में कोई भी कंजूसी ना करे और लाइक करना ना भूलें। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वो है SNS का पूरा नाम क्या है। तो आपको बताना है कि SNS होता है, इसका पूरा नाम क्या होता है, अर्थात इसका फुल फॉर्म क्या होता है। क्योंकि एग्जाम में आपको ऐसे भी बताया जा सकता है कि SNS का फुल फॉर्म बताइए, तब भी आपको यही करना है। तो इसका आंसर जानने से पहले हम कुछ ऑप्शन देख लेते हैं। Option A social networking service, B social networking site, C social nature service या फिर डी सोशल नेशनल सर्विस। तो जो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option A social networking service, क्योंकि जो आपका SNS है इसका पूरा नाम हो जाता है सोशल नेटवर्किंग सर्विस, जिसे हम शॉर्ट में SNS कहते हैं। तो SNS का पूरा नाम हो जाएगा आपका सोशल नेटवर्किंग सर्विस। हमारा दूसरा क्वेश्चन है जी टू सी का तात्पर्य है, अर्थात जी टू सी का पूरा नाम क्या होता है। क्वेश्चन में सिंपल है, इसमें थोड़ा सा आपको घुमाकर बताया है कि जी टू सी का तात्पर्य क्या होता है। तो यहाँ पर आपको जी टू सी का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। RSCIT exam में फुल फॉर्म के बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन किसी भी चैनल पर इसकी बात नहीं की जाती क्योंकि फुल फॉर्म के क्वेश्चन घुमा फिरा कर दिए जाते हैं। अगर आप RSCIT की फुल फॉर्म भी अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं सभी हमारे चैनल से, तो आप आसानी से RSCIT exam को पास भी कर सकते हैं और उसमें कुछ अच्छे नंबर भी ला सकते हैं। और बहुत सारे लोगों ने अपने सेंटर पर टॉप किया है, तो टॉप पर ये वीडियो आपके लिए है। तो दूसरा क्वेश्चन है वो है जी टू सी से तात्पर्य है, अर्थात इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो जी टू सी का फुल फॉर्म हो जाता है गवर्नमेंट टू सिटीजन, क्योंकि जी टू सी का फुल फॉर्म हो जाएगा गवर्नमेंट टू सिटीजन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option D government to citizen, क्योंकि जी टू सी आ रहा है इसमें। कुछ आसान तरीके से समझाता हूँ ताकि आप ऐसे क्वेश्चन का आंसर भी दे सके जो कि आपने नहीं पढ़ा है। तो इसमें बैंक ऑफिस आ रहा है, तो बैंक ऑफिस में तो कोई भी जी टू सी नहीं है, तो यह इसका आंसर नहीं हो सकता। दूसरा है बी गवर्नमेंट टू बिजनेस, अर्थात इसका मतलब हो गया जी टू बी, मतलब गवर्नमेंट टू बिजनेस। तो ऊपर क्या पूछा आपके जी टू सी, तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता। आपको ऐसे भी दिमाग लगाना है कि कौन सा आंसर नहीं है जिससे कि आपके अधिक से अधिक नंबर आए और आप पास हो जाएं और अपने पैसे बर्बाद ना करें री एग्जाम के चक्कर में। और तीसरा है गवर्नमेंट, तो इसमें केवल जी आ रहा है, तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता। तो यस, अब कौन सा बचा है ऑप्शन डी, जिसमें जी टू सी आ रहा है, कैसे गवर्नमेंट टू सिटीजन।
हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, तो इसमें पूछा गया है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम को रिलीज़ किया गया था। तो इसमें पूछा गया है कि आपका जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जिसमें आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो मेन दो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, आपको पता होना चाहिए। पहला तो है आपका एंड्रॉयड और दूसरा है आईओएस, जो कि आईफोन या एप्पल में होता है। तो ये भी एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है जो मोबाइल में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है कि एंड्रॉयड, आईओएस या किसी तीसरे का नाम बताया, जैसे कि विंडोज़ सेवन, तो इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि कंप्यूटर में यूज़ किया सकता है, तो वो विंडोज़ सेवन हो जाएगा। और मोबाइल में होने वाले ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में पूछे तो आपको एंड्रॉयड और आईओएस दोनों का नाम लेना है, जिससे कि आपका आंसर सही हो जाए। तो अब आते हैं मेन क्वेश्चन पर कि एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम को रिलीज़ किया गया था, तो जो आपका एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे कब रिलीज़ किया गया था। अगर आपको आंसर पता है तो आप पहले ही कमेंट में लिख सकते हैं, जिससे आपको पता चले कि आपकी तैयारी कैसी है या आप RSCIT या कंप्यूटर के बारे में कितना जानते हैं। तो हमारा इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी जनवरी 2008, क्योंकि जब आपका एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है इसे 2008 में रिलीज़ किया गया था, तो आपको ये पता होना चाहिए। हमारा अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन घुमा फिरा कर हर दूसरे या तीसरे एग्जाम में बार बार दे दिया जाता है, तो इस क्वेश्चन को आप रट भी सकते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार आता है, जिसकी वजह से आप इसे बार बार पढ़े और याद रखें। इस क्वेश्चन को ज़रूर दिया जाता है, हो सकता है इसमें कुछ चेंज कर दे, लेकिन इस क्वेश्चन को आपको एग्जाम में आना पक्का है। तो ये क्वेश्चन है, स्प्रेडशीट में एक पंक्ति तथा कॉलम का इंटरसेक्शन कहलाता है। अर्थात जो आपकी स्प्रेडशीट होती है एक्सेल में, उसमें किसी एक पंक्ति या कॉलम का जो इंटरसेक्शन होता है उसे क्या कहा जाता है। जैसे कि ये आपका एक इंटरसेक्शन अर्थात एक कॉलम बन गया है, उसे क्या कहा जाएगा जो पंक्ति और कॉलम से बनता है। जैसे कि यहाँ पर ऐसा बना होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, आप अपना कमेंट में उत्तर दें। ऑप्शन ए आयत, बी सेल, सी रंज या फिर डी बॉक्स। वैसे इस तरीके से पढ़ाने का तरीका आपको कैसा लगा? अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हम आपको इसी तरीके से पढ़ाएंगे और भी आसानी से पढ़ाएंगे। अगर आपको लगता है कि हमारे पढ़ाने में कोई कमी है तो कमेंट ज़रूर करें ताकि हम उसे इम्प्रूव कर सकें अगले वीडियो में। तो जिसने कमेंट में इसका आंसर दिया है उसको बधाई हो कि आपका आंसर होना चाहिए सही, क्योंकि आप हम हमारे यहाँ से पढ़ रहे हैं तो आपका आंसर सही होगा। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन बी सेल, क्योंकि स्प्रेडशीट में एक कंपनी अर्थात आपकी स्प्रेडशीट में एक पंक्ति या कॉलम का इंटरसेक्शन होता है उसे सेल कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सेल।
हमारा अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 में फॉर्मेटिंग टूल बार होता है कि फॉन्ट साइज टूल बॉक्स में फॉन्ट साइज़ का सबसे छोटा व सबसे बड़ा फॉन्ट साइज़ उपलब्ध होता है। ये क्वेश्चन वैसे कॉमन है, लेकिन इसे मैं आपको आसानी से समझाता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो सबसे पहले आते हैं इसमें कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 में, तो आपको यहाँ पे एम एस वर्ड 2010 के बारे में सोचना है या फिर आपको एम एस वर्ड के बारे में सोचना है कम से कम, जिससे कि आपका आंसर में कोई कमी ना हो। तो सबसे मेन चीज़ है इसमें एम एस वर्ड 2010, जब आपका फॉर्मेटिंग टूल बार होता है जिसमें आप वर्ड को बड़ा या छोटा कर सकते हैं। इसके अलावा भी उसमें बहुत सारे टूल होते हैं। तो उसमें जो आपका फॉन्ट होता है उसका साइज़ क्या होगा, जैसे ये वर्ड है इसका साइज़ क्या है, तो हर वर्ड का अलग अलग साइज़ होता है। तो फॉर्मेटिंग टूल बार के फॉन्ट का, अर्थात आपके जो भी अक्षर दिखते हैं सामने उनका साइज़ टूल बॉक्स में जो आपके टूल बॉक्स होता है उसमें अलग अलग साइज़ दिए होते हैं कि इतना इतना साइज़ होता है। तो इसमें जो सबसे छोटा अर्थात जो आपका सबसे छोटा होगा वो ऊपर वाला होता है और सबसे बड़ा नीचे वाला होता है। क्वेश्चन में एक बात का और ध्यान रखाएं कि क्वेश्चन में आपको पूछा गया है कि फॉर्मेटिंग टूल बार के फॉन्ट बॉक्स साइज में, उस बॉक्स में जो साइज़ होते हैं उनमें से, इसके अलावा भी हम साइज़ को छोटा या इससे भी बड़ा कर सकते हैं, लेकिन जो उसका फॉन्ट बॉक्स दिया होता है उसमें क्या साइज़ होता है, तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो उसमें जो साइज़ क्या होगा, सबसे छोटा और सबसे बड़ा फॉन्ट साइज़ क्या होता है, तो इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए है। सीधा आंसर बता देते टाइम बचेगा आपका। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए एट एंड 72। तो 8 सबसे छोटा होता है और 72 सबसे बड़ा होता है जो फॉर्मेटिंग में दिया हुआ है। लेकिन इसके अलावा हम छोटे और बड़े अक्षर कर सकते हैं अपनी मनपसंद की साइज़ के हिसाब से। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन ए। कौन सा है? ऑप्शन ए है इसका सही आंसर हो जाएगा, जो कि है ऑप्शन ए 8 एंड 72। तो आपको ध्यान रखना है सबसे छोटा मतलब 8, कैसे दो बार घुमा हुआ, डबल जीरो मतलब 8, तो सबसे कम में दो बार जीरो आएगा, तो दो जीरो का मतलब हो गया 8। तो शुरुआत किसी की जीरो से होती है लेकिन इसमें डबल जीरो से होगी तो वो 8 हो जाएगा। और सबसे बड़ा है 72, तो इसमें भी दो आ रहे हैं, तो इसका मतलब वो क्या हो गया, आपको करना है डबल जीरो अर्थात 8, और इसके बाद 8 जीरो कितने बार लगाए दो बार, और उसके बाद क्या है 7, तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो 8 और 72। हमारा अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी दिया जाता है एग्जाम में क्योंकि एक कॉमन क्वेश्चन है और इतना आपको RSCIT के बारे में या कंप्यूटर के बारे में नॉलेज नहीं है, तो इसका मतलब है कि आप एग्जाम पास नहीं कर सकते। तो ऐसे बेसिक क्वेश्चन को ज़रूर पढ़े, ऐसे पूछे जाते हैं। और बहुत बार RSCIT student ऐसे बोलते हैं कि इतने आसान क्वेश्चन नहीं आएंगे। अगर आपको पास होना है तो आसान क्वेश्चन भी पढ़ लो, इतने से आप आसानी से पास हो जाओगे। तो हमारा क्वेश्चन है, पैराग्राफ का डिफ़ॉल्ट हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट होता है। तो जो आपका पैराग्राफ होता है उसका डिफ़ॉल्ट हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट क्या होता है, अर्थात जब भी आप पैराग्राफ को देखते हो तो उसका अलाइनमेंट कैसा होता है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए लेफ्ट, क्योंकि पैराग्राफ का डिफ़ॉल्ट हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट लेफ्ट होता है।
हमारा अगला क्वेश्चन है, कस्टमाइज क्यूआर और फोटो सक्षम डिजिटल हस्ताक्षर प्रणाली है। अर्थात आपका जो कस्टमाइज क्यूआर कोड और फोटो सक्षम डिजिटल हस्ताक्षर प्रणाली कौन सी है? ऑप्शन ए I sorry G I S S और B Raj A E M, C R A S और डी राज ई साइन। एक बात और बता दूं कि ये आपके RSCIT के न्यू सिलेबस का क्वेश्चन है, क्योंकि पिछली बार सिलेबस चेंज हुआ था, उसके बाद इन क्वेश्चन को ऐड किया गया था। तो हो सकता है आपके एग्जाम में न्यू सिलेबस के, के क्वेश्चन पूछे, क्योंकि अगर सिलेबस को ऐड किया है तो इसलिए किया है ताकि बच्चे पढ़े और उसको याद करें और समझे। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको पता होना चाहिए, तो आप ध्यान से देखें। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी राज ई साइन, क्योंकि कस्टमाइज क्यूआर और फोटो सक्षम डिजिटल हस्ताक्षर प्रणाली राज ई साइन होती है। हमारा अगला प्रश्न है, मोबाइल में वाईफाई की अनुपस्थिति में इंटरनेट शुरू किया जा सकता है। इसका मतलब ये है कि आप पहाड़ों पर घूमने गए हैं, बहुत ज़्यादा खुशी खुशी मना रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास मोबाइल में वाईफाई ना हो तो फिर आप इंटरनेट कैसे शुरू करेंगे, या फिर इंटरनेट वाईफाई के अलावा हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। ऑप्शन ए है शेयर it, इसमें ए लिखना था, गलती से फॉर लिख दिया तो इसके लिए सॉरी। तो ऑप्शन ए है share it, B Bluetooth, C mobile data और डी जीपीएस। तो आपको अगर इसका आंसर नहीं आता, वैसे आपको आता होगा, आप अच्छे बच्चे और होशियार हैं, तो ऑप्शन ए शेयर it से हम कोई भी फाइल शेयर करते हैं तो ये इसका आंसर नहीं हो सकता। बी ब्लूटूथ, तो इसका उपयोग भी हम फाइल शेयर करने के लिए या कुछ भी चीज़ भेजने के लिए कर सकते हैं, तो इससे भी हम इंटरनेट नहीं शुरू कर सकते। ऑप्शन सी है जीपीएस, आपका जीपीएस, इससे क्या हम इंटरनेट शुरू कर सकते हैं? तो नहीं, इससे भी नहीं कर सकते। तो यस, अब कौन सा ऑप्शन बचा है, वो होता है आपका ऑप्शन सी मोबाइल डाटा। तो अगर हम मोबाइल में वाईफाई की अनुपस्थिति में इंटरनेट शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए हम जिसका उपयोग करेंगे वो होगा आपका मोबाइल डाटा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मोबाइल डाटा। दस्तावेजों को डिजिटल रूप से सत्यापित करने का एक सुविधाजनक तरीका है। वैसे ये क्वेश्चन भी आपका बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि दस्तावेज होते हैं आपके जो भी डॉक्यूमेंट होते हैं उन्हें डिजिटल रूप से, अगर ऑफलाइन में कोई डॉक्यूमेंट होगा तो हम उस पर अपने साइन करके उस डॉक्यूमेंट को सत्यापित कर सकते हैं। जैसे भी अगर आप कोई भी चीज़ की फ़ोटोकॉपी करवाते हैं तो उस पर आप अपना साइन करते हैं, जिससे कि वो एक वेरीफाई हो जाता है या फिर सत्यापित हो जाता है कि ये आपका ही दस्तावेज है। लेकिन अगर ऐसा ही काम हमें ऑनलाइन करना हो अपने दस्तावेज को सत्यापित करने के लिए, तो इसमें से कौन सा सुविधाजनक तरीका है? इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम ऑनलाइन में अपने साइन कर देंगे, ऐसे साइन तो कर नहीं सकते। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए राज ई वॉल्ट, क्योंकि राज ई वॉल्ट एक ऐसी सुविधा है जिसमें हम दस्तावेजों को डिजिटल रूप से सत्यापित कर सकते हैं और ये एक सुविधाजनक तरीका भी होता है। तो इसका सही आंसर है वो है आपका option A Raj e vault.
अगला क्वेश्चन है P N R status arrival and, ये आपका कौन सा वर्ड है आप पढ़ के बताना, मुझे तो नहीं आता, मजाक कर रहा हूँ। जैसे आपका P N R status arrival जैसी सेवाओं की सूची देखने के लिए भारतीय रेल ने सेवा शुरू की है, जिसमें एसएमएस के माध्यम से जानकारी मिल जाती है। तो आपको एग्ज़ाम में एक बात ध्यान रखना है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कुछ, जैसे कि हमारे पैसे आ गए बहुत सारे, आपको भी चाहिए तो इसमें से दे देंगे। तो हमारा अगला क्वेश्चन है कि P N R status arrival और बाकी, जैसे ये आपको समझ में नहीं आ रहा, मान लिया जाए मुझे भी नहीं आ रहा है और आप RSCIT exam में बैठे हो, इसका आंसर आपको नहीं पता है, तो फिर इसका आंसर आप कैसे दोगे? जैसे इस वर्ड का आंसर नहीं पता है तो इस कंडीशन में आपको करना क्या है वो मैं आपको सबसे आसान तरीका बताता हूँ। सबसे पहले देखना है कि इसमें कौन सा वर्ड आ रहा है, पी एन आर। तो पी एन आर का आपको अगर फुल फॉर्म पता है तो भी आप इसका आंसर दे सकते हैं। नहीं समझ में आया, मैं समझाता हूँ। पी एन आर का मतलब होता है पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, जिसे रेलवे जैसी सुविधा में उपयोग किया जाता है। तो आपको याद होना चाहिए कि पी एन आर का मतलब पैसेंजर नेम रिकॉर्ड होता है। और पैसेंजर नेम रिकॉर्ड जैसी सुविधाओं के लिए हम जिसका उपयोग करते हैं वो इसमें से कौन सा नंबर है, जैसे one three nine, one eight nine, one four zero और वन थ्री सिक्स। तो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन ए आपका वन थ्री नाइन, क्योंकि वन थ्री नाइन के माध्यम से हम पैसेंजर रिकॉर्ड देख सकते हैं, वो स्टेटस देख सकते हैं, बाकी सब चीज़ें कर सकते हैं। तो सिंपल है वन थ्री नाइन, सॉरी गलत लिख दिया, वन थ्री नाइन आपको सही करना है एग्जाम में, कभी-कभी ऐसा हो जाता है। अगला क्वेश्चन है I T R five download करने पर भेज दी जाती हैं। तो आपको पता होना चाहिए I T R अर्थात इसका मतलब हो जाएगा इनकम टैक्स रिटर्न। सिंपल में समझते हैं I T R, कितना अच्छा लिखा है, वैसे मजाक नहीं किया, दूसरी ओर मैं खुद भूल गया। I T R मतलब इनकम टैक्स रिटर्न। तो जब उसको आप डाउनलोड कर देते हैं तो वह कहाँ पर भेज दी जाती है? ऐसा तो है नहीं कि आप उसको डाउनलोड करेंगे और उसे ताजमहल पर भेज दिया जाए, क्योंकि वहाँ पर लेने वाला कोई नहीं है। सॉरी मजाक दूसरी साइड। तो आपकी I T R five अर्थात इनकम टैक्स रिटर्न फाइव को डाउनलोड करने पर उसे कहाँ भेज दिया जाता है, तो हम जादू की तरह इसको दूर ले जाते हैं और इसका आंसर हमें मिलता है ईमेल पर। इतना आसानी से, ये आपके एग्जाम में नहीं होगा, यहीं पे मिलेगा। तो I T R five को आप जब भी डाउनलोड करेंगे तो वो आपके ईमेल पर भेज दी जाएगी। आपका अपना अगला क्वेश्चन, मजाक को साइड रखते हुए राज ई ज्ञान पर ई सामग्री के रूप में उपलब्ध हैं, अर्थात आपका जो राज ई ज्ञान है उस पर जो आपकी सामग्री है वो किस में हो सकती है। ऑप्शन है स्कूल स्तरीय, मतलब स्कूल के हिसाब से कि इस स्कूल की अलग, इस स्कूल की अलग। दूसरा पार्ट के रूप में, बी एनिमेशन के रूप में। एनिमेशन का मतलब आप समझते होंगे जो भी आपके कार्टून वाले वीडियो होते हैं उस फॉर्मेट में।
और इसमें बी ऑप्शन में है वीडियो, तो वीडियो आप हमारा देख रहे हैं इस फॉर्मेट में। सी ई पुस्तक अर्थात आपकी ऑनलाइन जो बुक होती है पीडीएफ के रूप में भी हो सकती है। तो पीडीएफ का पूरा नाम आपको पता है तो आप कमेंट में बताएं कि पीडीएफ का पूरा नाम क्या होता है। तो क्या वो पीडीएफ के रूप में हो सकती है अर्थात ई पुस्तक के रूप में। और शिक्षाविदों, जिसका मतलब आपको पता नहीं हो तो भी चलेगा, अगर इतना पता है तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। तो जो आपके राज ज्ञान पर आपकी सामग्री है वो है जादू के फॉर्मेट में, मजाक कर रहा हूँ, वो है सही फॉर्मेट आपका ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्योंकि जो आपका राज ज्ञान है इस पर जो ई सामग्री है अर्थात ऑनलाइन है, तो इसमें ये बात का ध्यान रखना है कि ऐसे तो है नहीं कि फिजिकल कोई बुक होगी, वो हार्डवेयर के टाइप में तो होगी नहीं, तो आप कंप्यूटर में हार्डवेयर होता है ऐसे तो होगी नहीं, तो वो क्या होगी सॉफ्टवेयर के रूप में अर्थात ऑनलाइन होगी। तो इसमें स्कूल स्तर के आधार पर उसे बांटा गया है, पाठ के आधार पर बांटा गया है, एनिमेशन और वीडियो में, और ई पुस्तक और शिक्षाविदों में। तो इसके ऑप्शन जो भी आपको दिख रहे हैं इसका मतलब क्या है, ए बी सी तीनों ही ऑप्शन इसके सही आंसर हैं, अर्थात तीनों ही रूप में पाई जाती हैं। तो इसका जादू से आंसर ए बी सी को मिलाने पर डी बनता है, तो वो हो जाएगा डी उपरोक्त सभी, क्योंकि राज ज्ञान पर सामग्री इन सभी रूपों में उपलब्ध हैं। हमारा अगला प्रश्न है, नया पैन आवेदन भरने के लिए नीचे दिए गए फॉर्म में कौन सा आवश्यक है? Option A form forty nine A, option B form nine, option C form eight और ऑप्शन डी फॉर्म सोलह। चलो कुछ जादू का तरीका बताते हैं। पी ए एन, इसका मतलब क्या हो गया? PAN, permanent account number. PAN का फुल फॉर्म होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो इसमें क्या आ रहा है आपका? ए आ रहा है। सबसे पहले ए बी सी डी में क्या आता है? ए आता है। क्वेश्चन का पहला ऑप्शन क्या होता है? ए होता है। तो इसका जादू क्या है कि आपके पेन में भी ए है, ठीक है, ऑप्शन में भी ए है, और आपके फॉर्म फोर्टी नाइन ए अर्थात इसमें भी ए है। तीन बार इसमें ए मिले तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फॉर्म फोर्टी नाइन ए। क्योंकि जो आपका नया पैन कार्ड आवेदन भरने के लिए हम जो भी फॉर्म भरते हैं उस फॉर्म का नाम फॉर्म फोर्टी नाइन ए होता है और इसका आंसर भी ए ही होता है। हैकिंग और कंप्यूटर अपराध किस प्रकार की धारा है? अर्थात जब जो भी आपके साथ ऑनलाइन फ्रॉड होता है अर्थात आपको लूट लिया जाता है, वो किस धारा के अंदर आता है? अगर आपका कोई कंप्यूटर को हैक कर दे, ये किसके अंदर आएगा? तो जादू की जप्पी सिक्स के साथ आएगी और जादू डबल होगा तो डबल सिक्स के साथ आएगी। मतलब कि यह है कि हैकिंग और कंप्यूटर अपराध दोनों ही गलत काम है और इसके लिए जो सेक्शन लगाएंगे हम वो होगा सिक्सटी सिक्स। तो जो भी गलत करेगा वो सिक्सटी सिक्स के अंदर आएगा और वो कंप्यूटर और किससे जुड़ा होना चाहिए? हैकिंग से। तो वो किसके अंदर आएगा? ऑप्शन बी सिक्सटी सिक्स। आपको याद रखना है, दो बार सेम नंबर मतलब हैकिंग और कंप्यूटर, और वो भी सिक्सटी सिक्स होने चाहिए।
अगला क्वेश्चन है, कोई बटन क्या काम करता है? मेरा काम वीडियो बनाना है तो मैं कुछ काम नहीं करता हूँ, सॉरी मतलब वीडियो बनाना काम करता हूँ। कोई बटन क्या काम करता है इसके बारे में विस्तृत वर्णन करता है। मैंने दूसरी बार इसलिए पढ़ा क्योंकि कोई आपका दोस्त आपको क्या टिप देता है, मतलब टिप्स देते हैं ना आपको, तो वो क्या टिप्स देता है, जैसे कि super tool tip, B sub tool tip, C इनको किनको पता नहीं, लेकिन डी की टिप। तो सबसे पहले तीन टिप्स मिलती है, super tool tip, sub tool tip और की टिप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका option A super tool tip, क्योंकि कोई बटन क्या काम करता है इसके बारे में विस्तृत जानकारी कौन देगा, जो सुपर होगा वही देगा, मतलब जो होशियार होगा, सबसे ज़्यादा होशियार होता है वो होता है सुपर, और वो क्या है काम करने के लिए बटन की जानकारी देगा। तो किसकी देगा बटन को क्या कहेंगे हम, टूल। और जो आपकी टिप्स होता है वो आपका दोस्त देता है, लेकिन यहाँ पर क्या है क्वेश्चन है, तो इसके हिसाब से आपका आंसर हो जाएगा सुपर टूल टिप्स, क्योंकि कोई बटन क्या काम करेगा इसकी जानकारी आपका दोस्त नहीं दे सकता, जिसके कारण इसकी जानकारी हमें कौन देगा, सुपर टूल टिप्स, क्योंकि पढ़ाई में किसी का मन नहीं होता। तो हे फैमिली, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और आप चाहते हैं वीडियो में हम कोई बदलाव करें तो वो भी बताएं। अगले वीडियो में अगर आपके पास कोई ऐसा जोक हो जो हम वीडियो के साथ आंसर के साथ बता सके तो आप कमेंट करें। बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही। बाकी जय हिंद, वंदे मातरम, take care and bye bye. और भूलना मत, Surendra Rajput Official मतलब पढ़ाई करने का सिंपल तरीका, हर कोई टॉप करे अपने सेंटर पर। तो बाय।